एग्जिट पोल के नतीजों के बाद सियासी गतिविधियाँ तेज हो गई हैं। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने आज एनडीए की बैठक बुलाई है, जिसमें चुनावों के बाद की रणनीति तैयार की जाएगी। बैठक में प्रधानमंत्री के भी मौजूद रहने की संभावना है।
केंद्र में एनडीए सरकार की वापसी की कहानी बयां कर रही है।
बैठक में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे भी मौजूद रहेंगे।
ये भले ही एग्जिट पोल हो और नतीजे तेईस तारीख को सामने आने वाले हों, लेकिन फ़िलहाल देश की सियासत गर्मा गई है।
वहीं विपक्षी पार्टियों में भी बैठकों का दौर तेज हो गया है।
सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही अपनी अपनी रणनीतियाँ बनाने में जुट गए हैं। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने मंगलवार शाम को एनडीए नेताओं की बैठक बुलाई है। बैठक के बाद एनडीए के नेताओं का डिनर होगा। माना जा रहा है कि बैठक में पीएम मोदी भी मौजूद रहेंगे। उधर विरोधी खेमे में भी बैठकों का दौर शुरू हो गया है। सोमवार को सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव बसपा प्रमुख मायावती से मिलने लखनऊ में उनके आवास पर पहुँचे, जहाँ दोनों नेताओं के बीच करीब घंटे भर मुलाकात हुई। बताया जा रहा है कि दोनों के बीच एग्जिट पोल के अनुमानों पर चर्चा हुई है। हालाँकि बैठक के बाद अखिलेश ने मीडिया से बात करने से इनकार कर दिया। अखिलेश भले ही कुछ कहने से इनकार कर रहे हों, लेकिन बीजेपी का कहना है कि एनडीए को पूर्ण बहुमत मिलेगा और नरेंद्र मोदी ही फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे।
एग्जिट पोल दिख रहे हैं, वो एक साफ संदेश है कि देश को नरेंद्र मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री के तौर पर मिल गए।
वहीं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू भी विपक्षी दलों को एकजुट करने की कोशिशों में लगे हैं। वो कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, सपा प्रमुख अखिलेश यादव, बसपा प्रमुख मायावती, एनसीपी प्रमुख शरद पवार समेत तमाम विपक्षी नेताओं से मुलाकात कर चुके हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मुलाकात के बाद उनका दिल्ली में चुनाव आयोग से भी मिलने का कार्यक्रम है। फ़िलहाल एग्जिट पोल के बाद बैठकों का दौर जारी है, लेकिन नतीजे आने में अभी दो दिन का समय बाकी है। ऐसे में सियासी घमासान दो दिन और चलते रहने के आसार हैं।